जय हिंद। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ पांच ऐसे दमदार Penny Stock लेकर आया हूं जो fundamentally strong है, डेप्ट फ्री हैं और आगे चलकर अपने निवेशकों को मोटी कमाई कराने का दमखम रखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक पर जो कंपनी है उसका नाम है गोल्ड लाइन इंटरनेशनल। इसका शेयर प्राइस सिर्फ अंठावन पैसा है और मार्केट कैप उन्नीस सौ चौवालीस करोड़ रुपया है। अब आप कहेंगे कि जिस कंपनी का मार्केट कैप उन्नीस सौ चौवालीस करोड़ है वो भला Penny Stock कैसे हो सकती है? सही बात है, उन्नीस सौ चौवालीस करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी यह Penny Stock नहीं है, काफ़ी fundamentally strong कंपनी है। लेकिन दो हज़ार आठ में जो मार्केट क्रैश आया था उस समय इसका शेयर प्राइस काफ़ी डाउन चला गया था, लेकिन अब यह कंपनी धीरे धीरे उठनी शुरू हुई है और इस, इसका शेयर प्राइस लगातार ऊपर जा रहा है। तो इस पर आप नज़र बना के रख सकते हैं। अगली कंपनी है बायोजेन फार्मा केमिकल। इसका शेयर प्राइस सिर्फ सत्तर पैसा है और मार्केट कैप पैंतालीस पॉइंट सात करोड़ है। अगली कंपनी बी एल एस इन्फोटेक। जब आप इंटरनेट पर सर्च करेंगे बी एल एस इन्फोटेक तो बी एल एस नाम से बहुत सारी कंपनियां मिल जाएंगी, लेकिन आपको सिर्फ बी एल एस इन्फोटेक ही चुनना है जिसका शेयर प्राइस बहत्तर पैसा है और मार्केट कैप इकतीस पॉइंट पाँच करोड़, साढ़े इकतीस करोड़ के आसपास इसका मार्केट कैप है। अगली कंपनी है नवोदय इंटरप्राइजेज। इसका शेयर प्राइस है दस रुपया चालीस पैसा और मार्केट कैप है चार पॉइंट जीरो वन करोड़, मतलब चार करोड़ वाली कंपनी का शेयर प्राइस दस रुपये के पार चला गया है। हालांकि कुछ समय पहले तक इसका शेयर प्राइस सिर्फ पाँच छः रुपये के आसपास हुआ करता था। अगली कंपनी देखेंगे हम लोग रघुनाथ इंटरनेशनल। इसका शेयर प्राइस छत्तीस रुपये अस्सी पैसा है और मार्केट कैप देखिए सिर्फ अठारह पॉइंट चार करोड़, साढ़े अठारह करोड़ जिस कंपनी का मार्केट कैप है उसका शेयर प्राइस छत्तीस रुपये के पार चला गया है। दोस्तों यही होती है Penny Stock की ताकत, जिस कारण से भी शेयर प्राइस ऊपर गया है। लेकिन जरा सोचिए, जिन लोगों ने भी इसमें पैसा लगाया होगा उनका पैसा डबल ट्रिपल हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा, उनको मुनाफा हुआ होगा कि नहीं हुआ होगा, बस यही देखना होता है। लेकिन सिर्फ शेयर प्राइस देखकर हम किसी कंपनी का शेयर बाई कर लें, ऐसा करना ठीक नहीं होता है। बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिसमें से एक आर एस आई भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। आर एस आई यानी कि रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। देखिए, जब किसी कंपनी का आर एस आई सत्तर से तीस के बीच में हो, इसी के बीच में ट्रेड कर रहा हो, तब उस कंपनी का शेयर लेने के बारे में सोचा जा सकता है। ये आर एस आई जितना तीस के करीब रहता है ना, उतना ही बाई करने के लिए अच्छा माना जाता है। लेकिन जैसे जैसे तीस से ऊपर चला जाता है, सत्तर के पार चला जाता है, तब आदमी को सावधान हो जाना चाहिए। और अगर आर एस आई सत्तर के ऊपर चला जाता है तब कंपनी का शेयर सेल करना चाहिए और बाई तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इस समय सत्तर के ऊपर जब आर एस आई चला जाता है तो कंपनी का शेयर प्राइस अपने ऑल टाइम हाई पर होता है, कभी भी नीचे आ सकता है। इसलिए हमें प्रीफर करना चाहिए कि जब इसका शेयर प्राइस सत्तर से तीस के बीच में हो तभी खरीदें या बेचें। तीस के जितना करीब रहता है खरीदने वालों के लिए उतना बेनिफिट होता है। अब हम देखते हैं कि जो गोल्ड लाइन इंटरनेशनल है जिसका शेयर प्राइस अंठावन पैसा है, इसका आर एस आई कहाँ है? इसका आर एस आई पचासी पॉइंट एक पाँच, आर एस आई सत्तर से ऊपर चला गया है, तो क्या हम अभी इसे बाई करेंगे? अभी बाई नहीं करेंगे, लेकिन इस पर नज़र बना के रखेंगे। जैसे आर एस आई सत्तर के आसपास आएगा या सत्तर से नीचे आएगा तब इसको बाई कर लेंगे।
अगली जो कंपनी है बायोजन फार्मा केमिकल, इसका शेयर, इसका आर एस आई देखिए चौंसठ पॉइंट चार दो, मतलब सत्तर के नीचे है, बिना कुछ सोचे बाई कर लेंगे, आप इसको जरूर ले लीजिएगा। अगली कंपनी है बी एल एस इन्फोटेक, इसका आर एस आई देखिए निन्यानवे के आसपास चला गया है, तो क्या इसको हम बाई करेंगे? बिल्कुल बाई नहीं करेंगे, इंतजार करेंगे जब इसका आर एस आई सत्तर के नीचे आएगा तब बाई करेंगे। अगली कंपनी नवोदय इंटरप्राइजेज, इसका इसका आर एस आई देखिए छियालीस के आसपास है, बहुत ठीक ठाक है, तीस के करीब है, बिल्कुल बाई कर लेंगे। लेकिन ये जो कंपनी रघुनाथ इंटरनेशनल, इसका आर एस आई देखिए संतानवे के आसपास चला गया है, मतलब सत्तर से काफ़ी ऊपर है, तो क्या इसको भी बाई करेंगे? नहीं। जिस कंपनी का आर एस आई सत्तर के ऊपर है उसको भी फिलहाल बाई नहीं करना है, लेकिन उस पर नज़र बना के रखना है, जैसे ही आर एस आई सत्तर के नीचे आएगा तुरंत उसको बाई कर लेंगे। तो आई होप इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं या मन में कोई सवाल है तो कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं सबके कमेंट का रिप्लाई देता हूं। बाकी अगर चैनल पर आप पहली बार नए आए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, बस शुक्रिया।